दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वेजेटा की एक काफ़ी अमेजिंग कस्टमाइजेशन के बारे में, जिसका HomeScreen लुक कुछ ऐसा देखने को मिलता है। एंड कंप्लीट HomeScreen आप किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में अप्लाई कर सकते हो। एंड अगर आपके पास Xiaomi device है तो आप LockScreen को भी कस्टमाइज कर सकते हो, जिसमें कि आपको काफ़ी अमेजिंग आइकन के साथ एक डिफरेंट टाइप का म्यूजिक प्लेयर देखने को मिलता है। एंड कंप्लीट यहाँ पे आप सिस्टम यूआई को भी चेंज कर पाओगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, लाइक कर देना। आज की इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 80 लाइक्स का, I hope कि आप कंप्लीट करवा दोगे। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कैसे कस्टमाइज करना है उसके बारे में बात करते हैं।
अब देखो
सेटअप को क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग्स करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, बॉटम में 4 या फिर 5 आइकन्स को ऐड करना है। अब देखो पहले बात करते हैं हम Xiaomi Redmi Poco device के बारे में। जिनके स्मार्टफोन में थीम स्टोर का एप्लीकेशन है वो ओपन कर लेना, चाहे Xiaomi का हो या फिर अदर कंपनी का हो, थीम स्टोर होना चाहिए। एंड वहाँ पे आपके सामने फ्री आइकन्स देखने को मिले तो आप थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेना। अब देखो मैं यहाँ पे Xiaomi smartphone use कर रहा हूँ, तो हम ये वाली थीम डाउनलोड करेंगे जिसका नेम देखने को मिलता है फ्लैट रेड के नाम से। आप यहाँ पे नेम देख सकते हो, ये वाली थीम आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो हाइपरओएस में आप डिफरेंट थीम भी यूज़ कर सकते हो, बस रेड आइकन यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। तो ये वाली थीम हम डाउनलोड करके कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड आइकन के ऊपर इसको मैं अप्लाई कर देता हूँ। अब देखो जिसके पास Xiaomi का डिवाइस नहीं है उनकी बात करते हैं, तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है नोवा लॉन्चर, यहाँ पे डाउनलोड करना। आप देख सकते हो ये वाला एप्लीकेशन है, बिल्कुल फ्री है, डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन और डाउनलोड करना है जिसका नेम देखने को मिलता है रेड आइकन पैक। जो भी आपको पसंद आता है सिंपल डाउनलोड कर सकते हो, काफ़ी सारे आइकन देखने को मिलते हैं। अब एक एप्लीकेशन सभी स्मार्टफोन में आपको डाउनलोड करना है जिसका नेम देखने को मिलता है K W G T custom widget maker. यहाँ पे आपको पेड वर्जन देखने को मिलेगा, बट इसको आप गूगल या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप से बिल्कुल फ्री निकाल सकते हो। अब ये दोनों तीनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपने जो K W G T custom widget maker download किया है उसके ऊपर टैप करना है, ऐप इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करके ऐप परमिशन के ऊपर क्लिक करना है एंड जो फाइल्स एंड मीडिया वाला फोल्डर है इसको अलाउ करना है। स्टोरेज के नाम से देखने को मिलेगा तो उसको भी अलाउ कर देना। अब देखो आपको क्या करना है, विजिट को कैसे ऐड करोगे, स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना, then visit वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद नीचे आना एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कस्टम विजिट, यहाँ पे टैप करके इसको ऐड कर देना। ऐड करने के बाद साइज देख लो, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, तीन लेयर में करना है एंड इसको कुछ इतना कर देना। यहाँ पे देख सकते हो first second third and fourth, चार लेयर में आपको यहाँ पे करना है। एंड वापस से स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना, विजिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके एक विजिट आपको यहाँ पे और ऐड करना है। अब देखो इसकी साइज़ को थोड़ा सा इससे बड़ा कर लेना, यानी आपको यहाँ पे करना है 1 2 3 एंड 4, चार लेयर में आपको इसको रखना है। उसके बाद अब देखो आप पहले HomeScreen वॉलपेपर चेंज कर लेना। तो HomeScreen वॉलपेपर चेंज करने के लिए हम ये वाला वॉलपेपर यूज़ करेंगे जिसकी क्वालिटी यार काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, तो डाउनलोड कर लेना। उसके बाद 3 डॉट के ऊपर क्लिक करके इसको सेट HomeScreen वॉलपेपर कर देना एंड यहाँ पे आपके सामने HomeScreen में अप्लाई हो जाएगा। अब देखो विजिट को कैसे अप्लाई करोगे एंड नोवा लॉन्चर से कंप्लीट सेटअप को कैसे अप्लाई करते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा।
उसके बाद अब देखो आपने यहाँ पे जो विजिट ऐड किया है, सिंपल फर्स्ट विजिट के ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद आपके सामने एक इंपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो। अब इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो विजिट और देखने को मिलेगी। कौन सी विजिट है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट वाली आपको ये देखने को मिलती है एंड सेकंड वाली ये देखने को मिलती है। तो फर्स्ट वाली विजिट को फर्स्ट नंबर पे ऐड करना है, सेकंड वाली को सेकंड नंबर पे। अब देखो फर्स्ट वाली विजिट ये वाली देखने को मिलती है एंड सेकंड वाली ये देखने को मिलती है। तो यहाँ पे टैप करके इसको ऐड कर देना, फर्स्ट नंबर की जैसे ऐड करोगे। अब देखो फर्स्ट नंबर की विजिट आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगी। यहाँ पे टैप करना, जैसे टैप करोगे साइज के अंदर ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे सेव वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है एंड सेम सेकंड वाली भी आपको कुछ इस टाइप से यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। इसको भी सेम कुछ इस टाइप से यहाँ पे आपको सेव करना है एंड आप देख सकते हो आपका HomeScreen सेटअप रेडी हो जाता है। अब देखो Xiaomi, Redmi and Poco device में आप lock screen and system UI को भी चेंज कर सकते हो। तो कैसे चेंज करना है, थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको लॉक स्क्रीन के लिए ये वाली थीम डाउनलोड करना है, जिसका काफ़ी अमेजिंग आपको लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है एंड लॉक स्क्रीन में आपको एक डिफरेंट टाइप का म्यूजिक प्लेयर एंड आइकन देखने को मिलता है। बट आपको वॉलपेपर रिप्लेस करना पड़ेगा। कैसे रिप्लेस करते हैं मैंने वीडियो बना रखी है, आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगी। उसके बाद कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना एंड इसको लॉक स्क्रीन के ऊपर अप्लाई कर देना। अब देखो लॉक स्क्रीन के ऊपर जैसे अप्लाई करोगे आपके सामने कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। यहाँ पे देख सकते हो आइकन देखने को मिलते हैं। अगर आप इनको हाइड करना चाहते हो तो डबल टैप कर देना एंड आपके सामने आइकन्स हाइड हो जाएंगे। वापस से ओपन करना चाहते हो तो वापस से डबल टैप कर देना। उसके बाद अब देखो सिस्टम को चेंज करने के लिए आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो, ये वाला नेम टाइप करोगे तो आपके सामने थीम ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको पहले डार्क मोड को ऑन करना है। उसके बाद कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके इसको ओनली सिस्टम के ऊपर अप्लाई करना है। अब देखो सिस्टम के ऊपर जैसे अप्लाई करोगे आपके सामने यहाँ पे देख सकते हो complete control UI and system UI भी चेंज हो जाएगा, जिसमें कि काफ़ी अमेजिंग आपको कंट्रोल्स देखने को मिल जाता है एंड कंप्लीट आपका कस्टमाइजेशन क्रिएट हो जाता है। इसको आप किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में अप्लाई कर सकते हो, बस उसमें HomeScreen and LockScreen he customise होगा, तो ट्राई कर सकते हो। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग कस्टमाइजेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।